हेलो दोस्तों आज हम आपके लिए लिए हैं बीसी फर्स इर सेमेश्टर वन इक्जामेशन दोहजार देईस आपका सब्जेक्ट क्या है रसायन विज्यान है आपका बुक क्या नाम है फंडामेंटल्स ऑफ केमेस्ट्री तो यहाँ पर आपको टाइम टू आवर्स का दिया ज है तो मैं आपको आप में बता दे रहा हूं कर आपके थ्री सेक्शन होगे सेक्शन एक शेक्शन जी मां को करने हैं शेक्शन वन आपको बात करिया जाया तो फॉर हंडड़ फिप्टी वर्ड तो आइए सब ही लिए फर्स्टियर सेमेश्टर वन है तो यहाँ पर देखिए आपका जो first question का A part है यहाँ पर first question का गया है right short note on following तो यहाँ पर जितने भी terms आपको दिये गए हैं सभी का एक short note आपको लिखना है तो सबसे पहला question आपका क्या है resonance energy अनुनाद उर्जा क्या होता है इसका आपको definition वगेरा देना है फिप्टी वर्ड में और फिर आपको question number B है first का confirmation संडूपर फिर आपको इसको भी बताना है फिर यहाँ पर दिया है which of the following compounds has a longer C double bond C bond length फिर इसी प्रकार आपका question number यहाँ पर D है देखिए यह आपका C था और नीचे यहाँ पर आपको D दिया गया है आज़े चलते हैं question number E की तरफ यहाँ का question number E है तो यहाँ पर देखिए आपको question number E है यह और फिर नीचे देखिए आपका यहाँ पर F है what do you mean by configuration विन्यास से क्या समझते हैं इसको आपको लिखना है 50 word में फिर आपका question number G क्या है what is soft bear soft bear क्या होता है और फिर यहाँ पर H है what is optical activity और फिर यहाँ पर है explain bond fission और यहाँ पर J है explain effective nuclear charge आईए अगले question की तरफ चलते हैं तो यहाँ से section भी start होता है आप इन सभी question को अच्छे से देखते चलिए निम्न अब लिया का उत्पात बताईए यहाँ पर आपको reactant दिये गये हैं इसका आपको product बताना है इसी प्रकार आपका question number third भी है आए हो question number four की तरफ चलते हैं आपके क्या है निम्न लिखी समर्चनाओं को RS चिन्नित करें तो यहाँ पर आपको one से लेकर करके four तक दिये गए हैं structure इसमें आपको RS चिन्नित करना है यहाँ पर दिख लिजिए आपका first है four का यह second है और इधर आपको third भी फोर दिये गए है फिर आपका question number five है इसको आप note कर लिजिए और फिर यहाँ पर आपको question number six दिया गया है और question number six का ही एक part इधर है आपका third यहाँ पर आपको question number seven है इसमें भी आपके four part है evcd करके हैं यहाँ भी आपको इसी का part दिया गया है c और d अब यहाँ से स्टार्ट होता है आपका section c जो कि आपको कि दो ही question करने है आपका first question क्या है discuss about hyperconjugation अत्ति से युगमन के बारे में विस्तार से समझाईए बताईए इसके लिए आपको साथे दस नमबर यहाँ पर दिये जाएंगे फिर आपका question number 9 है और इसी प्रकार का question number 10 है यहाँ पर देख लिजी आपके section c का last question क्या है question number 11 है what is molecular orbital theory discuss the molecular orbital diagrams of O2 Cu and NO यह था आपका रसाइन विज्ञा के question people B.C. first year semester 1 examination 2023 आई होप वीडियो को पसंदा है को वीडियो को पसंदा हो तो हमारे चालों को subscribe करके बिल आइकन को प्रेस कर दीजिए thanks for watching this video have a great day